उधारन 13 कोश्टक में 2x धन 5 गुणित कोश्टक में 4x धन 3 गुणन फल ज्यात किजिए बहुपद 2x धन 5 गुणित दूसरा बहुपद 4x धन 3 का हमें गुणा करना है बराबर हम पहले बहुपद का पहला पद 2x को दूसरे बहुपद से गुणा करेंगे तो 4x धन 3 जो है दूसरा बहुपद को हम कोश्टक में लिखेंगे और पहले बहुपद का जो दूसरा पद है धन 5 इसका हम पुना गुणा करेंगे दूसरे बहुपद से तो हम दूसरे भफुपत को हम कोश्टक में लिखेंगे कोश्टक बन बराबर अब हम 2x का गुणा कोश्टक के भषुपत के हर पदों से गुणा करेंगे तो 2x गुणित 4x धन 2x गुणित 3 धन 5 गुणित 4x धन 5 गुणित 3 बराबर यहां पे गुडांकों का गुड़ा होंगा तो दो गुणित चार गुणित एक्स गुणित एक्स धन दो गुणित तीन एक्स धन पांच गुणित चार कुष्टक में एक्स धन पांच तीया 15 बराबर दो चौक आठ एक्स गुणित एक्स गहात दो यहां के घहात जुड़ जाएंगे एक धन एक दो धन दो तीया 6 एक्स धन पांच चौक 20 एक्स धन धन 15 यहां पे 8 x गहाद 2 अकेला है जबकि 6 x धन 20 x यह सजाती पद है तो यहां पे 6 धन 20 को हम जोड़ेंगे और उभैनिष्ट x होंगा धन 15 बराबर 8 x गहाद 2 धन 26 x धन इस तरह यहां उधारण हल होगा